नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, विश्व champion Magnus Carlsen new in chess classic शतरंज के फाइनल में पहुंच गए। उनके सामने होंगे हिकारू नाकामुरा, जिन्होंने मामेदरोव को हराया, और Magnus Carlsen ने लेवोन Aronian को हराया। अब बड़ी बात यह है कि दोनों ने अभी तक इस मेल्ट वाटर चेस टूर का कोई भी खिताब जीता नहीं है, तो जो भी जीतेगा वो पहली बार इस खिताब को जीतेगा। कार्लसन तो बेकरार हैं, जो कि जीत ही नहीं पा रहे हैं फाइनल में पहुंचने के बाद भी, तो अब देखना पड़ेगा कि नाकामुरा के खिलाफ क्या करते हैं। खैर, Aronian के खिलाफ एक बेहद शानदार गेम कल उन्होंने जीता, तो आइए देखते हैं उस गेम को, क्या कुछ हुआ उस गेम में। बड़ा शानदार गेम है। कार्लसन सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे, काले मोहरों से Aronian खेल रहे थे। ई फोर से शुरुआत होती है, E four, C five, Sicilian defence, knight F three, D six, bishop B five. जी हम जानते हैं मॉस्को वेरिएशन, यहाँ पर Rossolimo Sicilian, knight C six खेला यहाँ पर। ओके, Aronian ने कासल नॉर्मल है, बी डी सेवन यहाँ पर, तो यहाँ पर रुक ई वन, तो थोड़ा सा मिक्स करते हुए लाइन को यहाँ पर, एंड then यहाँ पर ई फाइव खेला लेवन Aronian ने। हम जानते हैं, कई बार हम जानते हैं कि यहाँ पर ब्लैक को फोर्स किया जाता है कि आप जो है यहाँ पर ए सिक्स के बिशप इंटू सी सिक्स मारो, इवन डायरेक्ट भी फोर्स किया जाता है कि यहाँ पर बिशप इंटू सी सिक्स मारो, लेकिन यहाँ पर Aronian जो है वो शांति से खेलते हुए अपने मोहरे जो है निकाले, और उन्होंने खेला यहाँ पर ई फाइव। यहाँ पर नेचुरली जो दो चाल हैं, एक है नाइट एफ सिक्स और ए सिक्स, लेकिन ई फाइव जो है वो भी आजकल काफ़ी खेली जा रही है। Okay, E five, C three. अब ई फाइव जब भी आता है तो भाई ये सेंटर बहुत ही स्ट्रांग हो चुका है, तगड़ा हो चुका है, तो वाइट के पास तो एक ही चीज़ होती है कि वो सी थ्री डी फोर करके इस सेंटर को तोड़ेगा। अब यहाँ पर Aronian ने जो चाल चुनी जी फाइव, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग मूव है। सेंटर अभी क्लोज है फ़िलहाल और उन्होंने कार्लसन के किंग साइड पर अटैक करना शुरू कर दिया है, लेकिन अभी कोई डेवलपमेंट हुआ नहीं है यहाँ पर ब्लैक का, तो कितना ये अटैक सही है। दूसरी बात यह कि जो डाटाबेस में पाँच गेम आपको मिलेंगे, इससे ज़्यादा गेम है नहीं, आठ गेम है सॉरी, उसमें अधिकतर गेम जो है उसमें सब में सफ़ेद जीता है, सिर्फ एक मैच है वो भी बहुत ही कम रेटेड प्लेयर्स के साथ हुआ है जिसमें ब्लैक जीता है। आगे बढ़ते हैं, कार्लसन ने जो स्टैंडर्ड है डी फोर करके सेंटर को तोड़ा, जी फोर, ओके नाइट। आप देखिए लगातार पॉन मूव्स हो रहे हैं ओपनिंग में, आप देख सकते हो कितने पॉन मूव्स हो चुके हैं, एक दो तीन चार और पाँच मूव हो चुके हैं, जबकि मूव हुई हैं सात, मतलब सात में से पाँच मूव जो है वो Aronian पाँच किसकी चल रहे हैं, पॉन की चल रहे हैं, और Aronian है ब्लैक, तो मोहरे भी नहीं निकले हुए हैं, सिर्फ सेंटर के भरोसे अभी गेम चल रहा है। Okay, knight F D two. अब यहाँ पर Aronian मारते ई इंटू डी फोर, जो कि इससे पहले कभी नहीं खेला गया, नॉवेल्टी है। यहाँ से कार्लसन की समझ और उनका खेल देखने लायक है। देखिए ऑलरेडी एक पॉन गया है, कार्लसन खेलते हैं नाइट ए थ्री, वो डेवलपमेंट पे ही जा रहे हैं, मतलब जो स्टैंडर्ड फार्मूला है ना कि डेवलपमेंट करना जरूरी है, वो उस पर जा रहे हैं। नाइट ए थ्री खेलते हैं। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर आ, वो मार भी देते हैं Aronian, और इस तरह से भी गेम चलता है। तो दरअसल जो स्थिति है बोर्ड के ऊपर, ये जो मोहरों की स्थिति है, राजा सेंटर पर है, अब इस साइड तो आपका कैसल करना मुश्किल है, ये जो स्थिति है ये फेवर करेगी वाइट को ही। तो यहाँ पर Aronian खेलते हैं क्वीन एफ सिक्स। तो अभी भी क्वीन बाहर आया, कोई बड़ा पीस मतलब और कोई माइनर पीस बाहर नहीं आया है, लेकिन हाँ ये क्वीन के आने से लॉन्ग कैसल का रास्ता आपका साफ होता है और आप ऐसा तो खेलना ही पड़ेगा आपको। सी इंटू डी फोर, अब यहाँ पर सी इंटू डी फोर मारा, नाइट इंटू डी फोर अगर मारते तो बी डी सेवन के बाद किंग डी सेवन और उसके बाद knight D C four, position white को फेवर करेगी, किंग का पोजीशन बहुत वीक है ब्लैक का। तो इन्होंने खेला ई फाइव। कार्लसन, अब देखिए अब कार्लसन क्या कर रहे हैं, एक पॉन दिया, अब दूसरा पॉन दिया कार्लसन ने यहाँ पे, मार लीजिए, क्यों? ताकि आपका स्ट्रक्चर जो है वो डैमेज हो। यहाँ पे भी नाइट इंटू ई फाइव पे बी डी सेवन आएगा, किंग डी सेवन फोर से, क्योंकि नाइट से मार नहीं सकते, पिन है, नाइट ई फोर के बाद वाइट जो है वो बहुत बेटर हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर ई फाइव दूसरा पॉन सेट किया Magnus Carlsen ने, डी इंटू ई फाइव। आप देख सकते हो कि दो पॉन डाउन है Magnus Carlsen, लेकिन पोजीशन वाइज बहुत ज़बरदस्त पोजीशन है। अपोनेंट का किंग सेंटर पर है, उसके मोहरे नहीं निकले हैं। यहाँ पर आप कार्लसन खेलते हैं, वो जो आ, जो मोहरा गेम में सबसे किनारे पे है उसको गेम में ला रहे हैं। ओके, नाइट सी फोर, तो कासल कर लिया यहाँ पे, लॉन्ग कैसल कर लिया Aronian ने, तो लगता है सब प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। लेकिन अब यहाँ पर Magnus Carlsen जो है धीरे धीरे एंडगेम में जाने के लिए तैयार हैं। तो सबसे पहले उन्होंने खेला bishop into C six, bishop into C six, so knight into E five. अभी बिशप पर भी अटैक है और तो बिशप जा रहा है, तो बिशप देंगे तो स्थिति खराब है, तो उन्होंने बिशप बचाया बिशप डी फाइव से क्वीन इंटू जी फोर। तो अब क्या हो गया, दोनों पॉन है पॉन वापस भी मिल गई और पोजीशन जो एंडगेम में गई है वो वाइट को फेवर कर रही है, क्योंकि स्ट्रक्चर अच्छा है और डेवलपमेंट किसका, वाइट का आगे है। क्वीन ई सिक्स खेला यहाँ पर, Aronian समझ गए थे कि क्वीन अगर ज़्यादा देर बोर्ड पर रहेगा तो बहुत डेंजर हो सकता है। क्वीन एक्सचेंज हो गया, queen E six, bishop E six and knight D F three. अब एक्चुअली में पोजीशन देखेंगे आप, पाँच पाँच पॉन है, लेकिन एक तो ये नंबर एक वीकनेस, नंबर दो ये डबल बिशप जरूर है यहाँ पर ब्लैक के पास, लेकिन एक तो डेवलपमेंट में पीछे और दूसरा ये जो दो नाइट है ना, इनका वैल्यू बहुत ज़्यादा है अभी, मतलब बोर्ड पर इनकी वैल्यू अभी काफ़ी ज़्यादा है। आगे क्या हुआ, bishop B four, so rook D one, वैसे भी कार्लसन को उस डी वाले पॉन पर अटैक करना था तो रुक डी वन आए, यहाँ पर रुक डी फाइव खेला तो बिशप एफ फोर, और इसके साथ वाइट का फुल डेवलपमेंट हो चुका है और वीकनेस जो है वो बहुत ही साफ है यहाँ पर ब्लैक के। अब यहाँ पर बिशप सी फाइव खेला उन्होंने, अभी भी नाइट वगैरह नहीं निकाला और अभी तो पहले पॉन डी फोर का बचाना है तो पॉन डाउन ही हो जाएंगे सीधे सीधे। तो बिशप सी फाइव, तो एक और मोहरा रुके सी वन, तो टेम्पो इतने मिले पोजीशन में जिस तरह से लिए Magnus Carlsen ने कि ना सिर्फ सारे मोहरे एक्टिवेट हो गए बल्कि काला जो है वो पूरी तरह से फंसा हुआ है। मतलब एक तो उसका जो गैम्बिट था वो फेल हो गया, दूसरा उसके मोहरे नहीं निकले और तीसरा उसके ऊपर अभी लेने के देने पड़े वो प्यादा बचाना है। तो इन्होंने खेला king D eight, bishop pin था चूँकि, और यहाँ पर Magnus Carlsen ने बहुत अच्छी टैक्टिक्स ढूंढी। अगर आपने ना देखी हो तो देखिए, अभी मिल जाए तो।
Knight into F seven, bishop into F seven, तो बिशप ई फाइव, नाइट दिया है लेकिन रुक मिलने वाला है तो एक्सचेंज अप यहाँ पर, और एक पॉन भी ले लिया उन्होंने। Knight E seven, so bishop H eight, knight C six, so यहाँ पर रुक। अब देखिए ये भी बड़ी ज़बरदस्त चाल थी, अभी भी चाहते तो एक्सचेंज अप थे, आराम से धीरे धीरे जा सकते थे। ऑलरेडी एक प्यादा जो है उन्होंने मार लिया, लेकिन नहीं, उन्होंने क्या किया, रुक दे दिया ताकि बिशप, डबल बिशप का पेयर भी चला गया, रुक इंटू सी फाइव और नाइट इंटू डी फोर। इसके साथ ही Magnus Carlsen बोर्ड पर आप देख सकते हो दो प्यादे अप हो चुके थे। किंग सी सेवन आया तो knight C six, simple exchange की तरफ गए। यहाँ पर एक आखिरी होप थी शायद उनके अपोनेंट को कि भाई मैं Aronian को कि अपोजिट कलर में कुछ हो जाए, लेकिन ये जो अपोजिट कलर एंडगेम है इसमें दो पॉन अप है और दो पॉन अप एंडगेम में बहुत ही मुश्किल होता है अगर कनेक्टेड है बेसिकली वो कि आप कुछ कर पाओ, और वही हुआ मैच में। यहाँ पर एक्सचेंज के बाद rook D five, rook D five, king D five, F three, king C four, king F two, king D three, so bishop C three वापस चुपचाप बी फाइव, और फिर जहाँ से आपके पास प्यादे ज़्यादा है वहाँ से बढ़ना शुरू कर दिया Magnus Carlsen ने। G four, A six, king G three, king E three, F four, king E four, so F five. तो Magnus Carlsen जो है वो अपनी स्पीड से बढ़े जा रहे थे। H G three, H G four, H G four, इसके बाद रिजाइन कर दिया Aronian ने, क्योंकि उनको पता है कि ये जो दो प्यादे हैं ये रुकते नहीं हैं। बस इतना ध्यान रखना है आपको कि जब भी आपको इनको बढ़ना है तो अपोनेंट के अपोजिट कलर पे अपने प्यादों को रखना है। मतलब जब भी ये, ये दो आगे पुश करें तो जो गड्ढा बने वो आपके ऊँट के कलर का बने, ताकि उस पर अपोनेंट का राजा ना बैठ पाए और उसको पीछे धकेल पाओ। ये ध्यान रखना, नहीं तो अपोजिट हो गया तो और अपोनेंट बैठ गया एक बार तो वो ड्रॉ हो जाएगी। तो दोस्तों ये एक बेहतरीन मुकाबला लगा मुझे Magnus Carlsen का, जो उन्होंने जीता लेवन Aronian के खिलाफ। काफ़ी कुछ सीखने लायक है इस गेम में। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।
तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आए होंगे। अपने सुझाव हमें जरूर दें और याद रखें शतरंज की हर छोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें चेस बेस इंडिया चैनल से। जी हाँ, चाहे वो खिलाड़ियों के इंटरव्यू या फिर वो खेल का विश्लेषण, चेस बेस इंडिया हमेशा आपके लिए खबरें लाएगा सबसे तेज, सबसे जल्दी। सब्सक्राइब करें Hindi ChessBase India channel को। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इसी से मिलेंगे आपको सारे नोटिफिकेशन। फेसबुक पर देख रहे हैं तो जरूर लाइक और शेयर करना ना भूलें।